दोस्तों आपको पता ही होगा कि अच्छी बॉडी बनाने के लिए exercise के साथ में आपको अच्छी डाइट लेना बहुत जरूरी है और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत सस्ती वाली डाइट प्लैन बताने वाला हूँ जिसको आज मा के आप अपनी बहुत अच्छी बॉडी बना सकते हो आपको किसी भी प्रोटीन सप्लिमेंट की प्रोटीन पाउडर की जरूरत नहीं है जो मैं आपको डाइट बता रहा हूँ ये खा के आप अपनी बॉडी बहुत अच्छी बना सकते हैं जो मैं आपको diet plan बताऊंगा, इसमें मैं 5 meals बताऊंगा, क्योंकि अच्छी body बनाने के लिए आपको minimum 5 meal लेना एक दिन में बहुत जरूरी है, उसके साथ में अलग-अलग timing में मैंने divide किया है, तो उस बात को भी आप लोग ध्यान रखियेगा कि किस time में क्या खाना है, सबसे पहले आते हैं अपने सुबे के breakfast पे, जो breakfast हमें लेना है आट से नौ बजे के बीच में, इसमें आपको क्या लेना है, इसमें लेना है एक glass दूद, उसके साथ में आप ले सकते हैं मूंफली, 25 ग्राम मूंफली लेनी हैं आपको, जो बिना छिलके वाली मूंफली होती है, उ जो कि हमको 11 से 12 बजे के बीच में करना है, इसमें हमें लेने हैं दो अंडे, अगर आप लोग वेजिटेरियन हैं, तो आप लोग अंडे की जगा पे ले सकते हैं, 50 ग्राम पनीर, उसके साथ क्या आपको लेना है, रोटी या आप चावल भी ले सकते हैं, मैं प्रिफर करू प्रोटी बनती है आपके घर में, तो उसमें 6 ग्राम प्रोटीन होता है, जो कि एक अंडे के प्रोटीन के बराबर होता है, तो आप लोग रोटी ले वो ज़्यादा अच्छा है, उसके साथ में आप लोग ले सकते हैं सबजी, या फिर आप लोग ले सकते हैं दाल, आप ल जिसका टाइमिंग हम रख रहे हैं 3 से 4 बजे के बीच में इसमें आपको क्या लेना है? इसमें आपको लेने हैं बनाना, 2 केले लेने हैं आपको उसके साथ में भीगा हुआ चना आप लोग ले सकते हैं 50 ग्राम यास को एक मुट्टी ले सकते हैं या एक कटोरी छोटी सी उसमें आप लोग चना ले सकते हैं भीगा हुआ ये आपको खाना है एक्सेसाइज करने से 25 मिनट पहले 3 से 4 बजे के बीच में उसके बाद में आपको लेना है पोस्ट वर्काउट मिल जो कि आपको अपनी एक्सेसाइज करने की बाद मिलेना है जिसका टाइमिंग हम रखेंगे 5 से 6 बजे के बीच में आपको मैं एक बाद बता दू कि post workout meal में जो हम exercise के बाद लेते हैं उसमें हमें protein की माता थोड़ी ज़्यादा लेनी होती है इसमें हम क्या लेंगे दो अंडे लेंगे अगर आप लोग vegetarian है तो आप लोग 100 ग्राम पनीर ले सकते हैं उसके साथ में minimum हमें 3 रोटी लेनी है उसके साथ में हमें दाल लेनी है दाल आप लोग जो लीजेगा वो थोड़ी सी गाही लीजेगा उसके साथ में आप लोग सोया बीन की सबजी जो सोया बीन की खली आती इसको सोया चंक्स भी बोलते हैं उसकी आप लोग सबजी भी ले सकते हैं ये हो गया हमारा पोस्ट वर्काउट मील उसके बाद आते हैं अपने रात के खाने पे एक बात का ध्यान रखेगा कि रात में बहुत जादा देर में खाना मत खाईए थोड़ा सा पहले खाईए और उसके ब आपको लेना है भुना चना 50 ग्रम ये दोनों चीज़ें आपको साथ में खानी है और धीरे धीरे चबाते हुए खानी है जो हमारा पनीध होता है इसमें slow digestive protein होता है जो धीरे धीरे पचता है हम लोग रात भर सोते हैं तो हमारी बोडी को धीरे धीरे protein मिलता रहता है और इस आपका जितना वजन होता है उसका जट दुगना ग्राम आपको protein लेना होता है और जो मैंने आपको diet बताई इसमें आपको 120-130 ग्राम प्रोटीन अराम सी मिल जाएगा तो दोस्तों ये diet आजमा कि आप बहुत अच्छी बोडी बना सकते हैं बहुत सस्ते में किसी supplement की आपको ज़रूरत नहीं है कैसा लगा मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करिएगा comment करिएगा वीडियो में अपने दोस्तों में share करिएगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए channel को subscribe ज़रूर करिएगा